Welcome back friends. In this lecture हम डिस्कस करने वाले हैं 87A स्लैब रेट। आपको मैंने बताया था, अभी हम फिक्स्ड रेट को कवर नहीं कर रहे हैं क्योंकि फिक्स्ड रेट के लिए कंसेप्ट क्लैरिटी बहुत जरूरी है, तो वो हम डिस्कस करेंगे कैपिटल गेन चैप्टर में and income from other sources में। ठीक है, तो चलिए टैक्स कैलकुलेट करना आ गया आपको स्लैब रेट पर। अब उस टैक्स पर कुछ बेनिफिट यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ, बेनिफिट निकालना सीखते हैं। देखिए 87A rebate under section 87A, rebate under section 87A, rebate यहां पर मिलेगी। रिबेट का मतलब क्या है, यहां पर आपको बेटा टैक्स बेनिफिट मिलेगा, टैक्स बेनिफिट मिलने वाला है। ठीक है, रिबेट या रिलीफ है मतलब टैक्स में से कुछ अमाउंट माइनस हो जाएगा, मतलब टैक्स बेनिफिट मिलेगा। रिबेट अंडर सेक्शन 87A दी गई है और इसके लिए कुछ कंडीशंस को पूरा करना जरूरी है। जब स्लैब रेट मैं आपको करा रहा था तो इंडिविजुअल के लिए तीन स्लैब रेट थे, मगर जो फर्स्ट स्लैब रेट था एग्जाम्पशन लिमिट जिसमें 2,50,000 रहती है, that rate is applicable to HUF also, AOP BOI also and artificial judicial person. However जब हम 87A रिबेट की बात करते हैं तो ये केवल और केवल इंडिविजुअल को मिलती है, ये बाकी किसी टैक्स पेयर को नहीं मिलेगी। तो पर्सन की डेफिनेशन में जो सेवन टैक्स पेयर्स हमारे पास हैं उनमें से केवल एक इंडिविजुअल ही ऐसा है जो सेक्शन 87A का बेनिफिट ले सकता है। ठीक है, तो रिबेट 87A की किसे मिलेगी? केवल इंडिविजुअल को मिलेगी, प्लस ये इंडिविजुअल भारत का रेजिडेंट होना चाहिए, इंडिविजुअल भारत का रेजिडेंट होना चाहिए। And third, total income, total income, gross total income नहीं, टोटल इनकम जिसके ऊपर टैक्स निकाला गया है, does not exceed, does not exceed 5 lakh. Gross total total income 5 lakh से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब यहां पर एक चीज आपके माइंड में क्लिक करेगा और बिल्कुल ठीक आपने uh, यहां पर चेक किया है, इंडिविजुअल की एग्जाम्पशन लिमिट होती है 2,50,000, इंडिविजुअल बीइंग सीनियर सिटीजन की एग्जाम्पशन लिमिट होती है कितनी? आ, 3 लाख। मगर जो इंडिविजुअल होता है सुपर सीनियर सिटीजन उसके लिए टैक्स फ्री लिमिट होती है 5 लाख। ये मैं स्लैब रेट की बात कर रहा हूं। जी हाँ, बिल्कुल सही आपने बेटा चेक किया। अगर हम 87A और स्लैब रेट को साथ साथ पढ़ते हैं तो ये समझ आता है कि एक ऐसा सुपर सीनियर सिटीजन जिसकी इनकम स्लैब रेट में टैक्सेबल होती है, ठीक है, स्लैब रेट में टैक्सेबल होती है, वो 87A का बेनिफिट नहीं ले पाएगा। रीजन क्या है, दोनों को एक बार पढ़िए।
सुपर सीनियर सिटीजन के केस में एग्जाम्पशन लिमिट कितनी होती है? पांच लाख, मतलब पांच लाख रुपए तक टैक्स नहीं लगता, पांच लाख के बाद टैक्स लगेगा। और 87A क्या कहता है? एग्जाम रिबेट तभी मिलेगी अगर इनकम पांच लाख रुपए या उससे कम है। तो दोनों बेटा कॉन्ट्रोडिक्टरी स्टेटमेंट है, दोनों साथ साथ नहीं चल सकते, क्योंकि अगर सुपर सीनियर सिटीजन की इनकम छह लाख रुपए है, छह लाख मतलब पांच लाख से ज्यादा, तो वो टैक्स कैलकुलेट करेगा मगर 87A की रिबेट नहीं मिलेगी। और अगर वो 87A की रिबेट लेने जाएगा, ठीक है, लेने जाएगा तो उसकी इनकम पांच लाख रुपए या उससे कम होनी चाहिए, बट फिर तो टैक्स ही नहीं लगेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा, अगर मैं स्लैब रेट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं तो सुपर सीनियर सिटीजन 87A की रिबेट के लिए एलिजिबल नहीं है। हाँ, जब हम कैपिटल गेन चैप्टर कर चुके होंगे, जब हम इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज कर चुके होंगे, और जब मैं आपको असेसमेंट ऑफ टोटल इनकम के चैप्टर में लेके जाऊंगा, जहां पर हम टोटल इनकम और टैक्स कैलकुलेट करना सीखेंगे, तो वहां पर कुछ सिचुएशन में जरूर आपको क्रिएट करके दिखाऊंगा वेयर इंडिविजुअल जो सुपर सीनियर सिटीजन है, हम उसके लिए 87A की रिबेट कैलकुलेट करेंगे, मगर अभी नहीं करेंगे। देखिए, अभी सिर्फ एक इंट्रोडक्शन है 87A का, टैक्स कैलकुलेशन का। ये बढ़िया तरीके से बेटा तभी यूजफुल होंगी जब पूरा इनकम टैक्स आपके ग्रिप में है, जब आपके हाथ में हेड्स ऑफ द इनकम आ जाते हैं, ठीक है। तो अभी 87A का बेसिक कर रहे हैं जो 87A में लिखा हुआ है, ठीक है। मगर जब हम सेक्शन 112 पढ़ेंगे कैपिटल गेन चैप्टर में, ट्रिपल वन ए पढ़ेंगे, डबल वन फाइव डबल बी पढ़ेंगे कैजुअल इनकम, तो वहां पर पता लगेगा कि किस तरीके से टैक्स कैलकुलेशन और रिबेट का अमाउंट हमारा चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ओके, पहली अभी रिबेट 87A की कंडीशन क्या है? इंडिविजुअल होना चाहिए, भारत का रेजिडेंट होना चाहिए, इनकम पांच लाख रुपए को एक्सीड नहीं करनी चाहिए। अब टैक्स का अमाउंट कितना है आइए देखते हैं, सॉरी रिबेट का अमाउंट कितना है देखते हैं। चलिए, amount of rebate, amount of rebate which यहां पर जो रिबेट मिलेगी ये होगी एक्चुअल टैक्स और 12,500 रुपीज which ever is lower। अगर आपको टैक्स कैलकुलेशन याद हो तो एक बार जरा चेक कीजिए। एक सीनियर सिटीजन का जो टैक्स होता है पांच लाख रुपए की इनकम पर, पहले तीन लाख पर निल और बाकी दो लाख पर कितना होगा, पांच परसेंट, मतलब वो हमारे पास कैलकुलेट होकर आएगा दस हजार रुपए। और एक नॉर्मल इंडिविजुअल के लिए जो भारत का रेजिडेंट है दो लाख पचास हजार टैक्स फ्री और बाकी दो लाख पचास हजार पर पांच परसेंट मतलब बारह हजार पांच सौ। आपको याद होगा जब मोदी गवर्नमेंट ने इलेक्शन से पहले बजट प्रेजेंट किया था तो बड़ा शोर मचा था, पाँच लाख रुपए तक की इनकम टैक्स फ्री, पाँच लाख रुपए तक की इनकम टैक्स फ्री। जी हाँ बेटा, स्टेटमेंट करेक्ट है, पाँच लाख रुपए की इनकम टैक्स फ्री, मगर स्टेटमेंट को आगे भी समझिए कि अगर इनकम पाँच लाख को क्रॉस कर जाती है तो पूरी इनकम पर टैक्स लगेगा, कोई भी टैक्स बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो पाँच लाख रुपए की इनकम टैक्स फ्री नहीं है, पाँच लाख रुपए की इनकम पर टैक्स लगता है, बट क्योंकि इनकम पाँच लाख रुपए के अंदर है तो 87 ए आकर जो टैक्स लायबिलिटी है उसको नलीफाई कर देगा, बट इनकम अगर पाँच लाख को क्रॉस कर गई तो पूरी इनकम पर टैक्स लगेगा और 87 ए का बेनिफिट भी नहीं मिलेगा। तो इस स्टेटमेंट को माइंड से निकाल देना, पाँच लाख रुपए तक की इनकम टैक्स फ्री है। आप स्टूडेंट हैं, ठीक है, आप प्रोफेशनल हैं, तो आपको क्या ध्यान रखना है, income is fully taxable if exceed maximum exemption limit, however there is a benefit of rebate under section 87 A if income does not exceed पाँच लाख रुपए। ठीक है, तो कुछ सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो सकती हैं जहाँ पर पाँच लाख रुपए तक की इनकम टैक्स फ्री हो जाएँगी इंडिविजुअल के केस में। ओके, चलो आइए चेक करते हैं। मिस्टर ए प्रीवियस ईयर 1920 मतलब असेसमेंट ईयर 2021, टोटल इनकम चार लाख पचास हजार, ठीक है, चार लाख पचास हजार। अच्छा, अब तीन सिचुएशन करते हैं। मान लीजिए मिस्टर ए की जो एज है, मिस्टर ए की जो एज है ये कितनी है, ये है 45 इयर्स। अब टैक्स निकालते हैं। टैक्स जब निकालेंगे 450 पर तो फर्स्ट टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पर टैक्स कितना होगा, nil, and next two lakh rupees पर जो टैक्स निकलेगा पांच परसेंट टेन थाउजेंड। ठीक है जी, तो टोटल टैक्स कितना हो गया, ten thousand minus rebate under section 87 है। चेक करते हैं क्या रिबेट मिलेगी। देखिए मिस्टर ए भारत का रेजिडेंट है, क्योंकि अगर नॉन रेजिडेंट है तो क्वेश्चन बेकार हो जाएगा। ठीक है, मिस्टर ए भारत का रेजिडेंट है for previous year 1920, total income चार लाख पचास हजार, एज है 45 इयर्स। क्या पढ़ा था, इंडिविजुअल है, भारत का रेजिडेंट है और टोटल इनकम पांच लाख को क्रॉस नहीं कर रही है, it means he is eligible for rebate. Rebate कितनी मिलेगी, रिबेट यहाँ पर कितनी मिलेगी, actual tax, actual tax, actual tax कितना है टेन थाउजेंड और 12,500, ये मैक्सिमम लिमिट है, मतलब जो मैक्सिमम रिबेट मिल सकती है अंडर 87 है वो कितनी है 12,500। तो ये भी याद रखिएगा, what is the amount of max, what maximum amount of rebate under section 87 A कितना होगा 12,500, which ever is lower. तो बेटा यहाँ पर लोअर कितना होगा, यहाँ पर लोअर हमारे पास है टेन थाउजेंड रुपीज, लोअर हो गया टेन थाउजेंड। सो टेन थाउजेंड को यहाँ से माइनस कर देंगे और टैक्स कितना हो जाएगा हमारा, निल हो जाएगा, टैक्स हो जाएगा हमारा निल। क्लियर है ये। चलो दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। अगर सेम एग्जाम्पल में चेंज कर रहे हैं, अगर एज कितनी हो गई sixty five years, sixty five years, sixty five years का मतलब है कि यहाँ पर मिस्टर ए कौन है, ये है सीनियर सिटीजन, सीनियर सिटीजन। तो चलिए पहले टैक्स निकालते हैं। टैक्स तीन लाख रुपए की एग्जाम्पशन लिमिट है, तो तीन लाख पर जो टैक्स होगा वो होगा निल, और बाकी कितना बचा है ये बच जाएगा one lakh fifty thousand out of four lakh fifty thousand. इस पर टैक्स रेट होगा पांच परसेंट, सेवेंटी फाइव हंड्रेड, और टोटल टैक्स हो जाएगा बेटा सेवेंटी फाइव हंड्रेड माइनस क्या रिबेट मिलेगी, आइए चेक करते हैं। कंडीशन तो सेम है, income does not exceed, income does not exceed, he is, Mister A is individual, Bharat का रेजिडेंट है और इनकम पांच लाख को क्रॉस नहीं करती है, तो एग्जाम्पशन यहाँ पर भी मिलेगी। कितनी एग्जाम्पशन आइए चेक करते हैं। Actual amount, actual amount of tax seventy five hundred और टैक्स कितना हो और मैक्सिमम लिमिट कितनी है twelve thousand five hundred, whichever is lower. तो यहाँ पर लोअर क्या होगा, यहाँ पर लोअर हमारे पास है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है, तो एग्जाम्पशन हो जाएगी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और जो टैक्स लाइबिलिटी आ जाएगी वो आ जाएगी निल। अब एक चीज का ध्यान रखिएगा, अगर एग्जामिनर ने पूछा है टैक्स तो बेटा टैक्स है निल, ये मैं एमसीक्यू की सिचुएशन की बात कर रहा हूं। अगर एग्जामिनर पूछता है कि भाई बताओ टैक्स कितना है, तो आप या sorry there was some disturbance, इसलिए वॉइस को हमने स्टॉप कर दिया था। हाँ जी बेटा, अगर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है, ध्यान से सुनिएगा, एमसीक्यू के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव में तो सारी चीजें एग्जामिनर के सामने मार्क्स मिल जाएंगे, एमसीक्यू में क्योंकि वहां पर आपको एक ही आंसर देना पड़ेगा। इफ एग्जामिनर इज आस्किंग बताओ रिबेट कितनी, तो बेटा जो रिबेट मिलेगी ना वो रिबेट कितनी है, वो है दस हजार। रिबेट कितनी है दस हजार। टैक्स तो नील है मगर रिबेट कितनी है टेन थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड नहीं है। यहाँ पर जो रिबेट है वो कितनी है सेवेंटी फाइव हंड्रेड रिबेट, ठीक है, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड नहीं और टैक्स कितना है नील। तो be careful while solving question in respect of MCQ pattern. Okay, ये हो गया। चलो नेक्स्ट रादर लास्ट हमारे पास होगा। अगर एज्यूम करते हैं मिस्टर ए की एज कितनी है, मिस्टर ए की जो एज है ये है मान लीजिए एटी फाइव ईयर्स। अब बताओ क्या होगा, अब ये बन गए सुपर सीनियर सिटीजन। तो जब बेटा यहाँ पर आप टैक्स निकालेंगे तो टैक्स तो पांच लाख रुपए तक लगता नहीं है, तो जब टैक्स ऑलरेडी निल है तो बेटा निल में क्या रिबेट आप माइनस करेंगे? इनकम डज नॉट एक्सीड, ध्यान से सुनिएगा, income does not exceed, income does not exceed five lakh, तो he is eligible for rebate. But rebate तो तब मिलेगी ना जब टैक्स होगा, टैक्स तो ऑलरेडी नील है, तो यहां पर रिबेट भी कितनी है निल और टैक्स भी कितना होगा निल, क्योंकि रिबेट किस पर मिलती है? एक्चुअल टैक्स और twelve thousand five hundred which is lower, तो लोअर क्या होगा निल, तो यहां पर रिबेट का अमाउंट भी क्या होगा निल। प्रैक्टिकली ठीक है, यहां पर आप रिबेट कैलकुलेट नहीं करेंगे, तो ये वाले सिचुएशन एग्जामिनर जनरली नहीं पूछेगा। ओके ओके, अब थोड़ा सा चेंज करते हैं। मान लीजिए मान लीजिए इनकम चार लाख पचास हजार की जगह, ठीक है, अब मैं एज्यूम कर रहा हूं, अगर इनकम चार लाख पचास हजार की जगह होती पांच लाख पचास हजार तो क्या होता? तो बेटा एटी सेवन ए की रिबेट मिलती ही नहीं, एटी सेवन ए की रिबेट मिलती ही नहीं। ठीक है, मैं एक सिचुएशन कैलकुलेट कर देता हूं। मान लीजिए मिस्टर ए की फोर्टी फाइव ईयर्स की एज है, तो यहाँ पर क्या होता, अगर ये इनकम होती पांच लाख पचास हजार रुपये, तो पहले दो लाख पचास हजार पर जो टैक्स लगेगा वो कितना होगा निल। नेक्स्ट टू फिफ्टी पर, याद है ना स्लैब रेट टेन फाइव परसेंट, twelve thousand five hundred, and बाकी फिफ्टी थाउजेंड पर जो लगेगा ये लगेगा ट्वेंटी परसेंट, दस हजार, टोटल हो गया बाईस हजार पांच सौ। और ये अभी आगे बढ़ेगा, इसमें हम health and education cess calculate करना सीखेंगे, ठीक है, आगे। बट अभी देखिए क्या यहाँ पर एटी सेवन ए की रिबेट मिलेगी? एटी सेवन ए की रिबेट मिलती है income does not exceed five lakh. यहाँ पर इनकम कितनी है? फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो बेटा यहाँ पर जो एटी सेवन ए की रिबेट है वो कितनी होगी? Nil. He is not eligible to take benefit of eighty seven A rebate because income is more than five lakh rupees. तो अब ध्यान से देखा, अगर इनकम पांच लाख रुपए तक है तो पूरा टैक्स रिबेट में कट जाएगा। अगर इनकम पांच लाख रुपए तक है एक रेजिडेंट इंडिविजुअल की तो पूरा टैक्स रिबेट में चला जाएगा, खत्म हो जाएगा, टैक्स जीरो हो जाएगा। बट इनकम अगर पांच लाख को क्रॉस कर गई तो बेटा कोई बेनिफिट नहीं मिलता, ठीक है। एक बेस्ट एग्जांपल मैं आपको देता हूं, अगर आप दिल्ली में रहते हैं, ठीक है, दिल्ली में रहते हैं, आपके स्टेट का मुझे नहीं पता क्योंकि मैं दिल्ली में रहता हूं और इलेक्ट्रिसिटी बिल आते हैं इसलिए बता रहा हूं। दिल्ली में जो इलेक्ट्रिसिटी बिल आते हैं यहाँ पर सब्सिडी दी जाती है, यहाँ पर सब्सिडी दी जाती है कि अगर दो सौ यूनिट तक है तो बिल आएगा ही नहीं। आज की डेट की मैं बात कर रहा हूं जब ये रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, नॉन कमर्शियल मतलब जो डोमेस्टिक पर्पस के लिए इलेक्ट्रिसिटी मीटर लगे हुए हैं, तो यहां पर क्या होता है कि अगर ये स्मॉल हाउसेस को बेनिफिट दिया गया कि अगर दो सौ यूनिट तक दो सौ यूनिट तक कंजम्पशन है तो बिल होता है जीरो। अगर यूनिट दो सौ से ज्यादा कंज्यूमर चार सौ तक है तो कुछ बेनिफिट मिलता है सब्सिडी का, मगर कुछ पे करना पड़ता है। बट अगर चार सौ से ज्यादा यूनिट कंज्यूम किए हैं तो कोई बेनिफिट नहीं मिलता, पूरा अमाउंट पे करना पड़ता है। मतलब अगर आप चार सौ से ज्यादा यूनिट कंज्यूम कर रहे हैं तो पूरा आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना है, और अगर आप दो सौ या उससे कम यूनिट पे कर रहे हैं तो बिल आता है जीरो।
ठीक है, वही सेम सिचुएशन यहाँ पर है, वही सेम सिचुएशन बेटा यहाँ पर है। अगर इनकम पांच लाख रुपए तक है तो टैक्स जीरो हो जाएगा इफेक्टिवली, बट इनकम अगर पांच लाख को क्रॉस करती है तो जो बेनिफिट थे वो जीरो हो गया। सामने देखिए पूरा का पूरा अमाउंट पे हो जाएगा। अब बड़ा सिंपल सा देखिए, ठीक है, एक एग्जांपल और दे रहा हूं सिर्फ आपको समझाने के लिए, माइंड में क्लियर करने के लिए। ये देखिए, अगर किसी व्यक्ति की इनकम, देखिए मिस्टर ए की बात करते हैं, मिस्टर ए, मिस्टर ए की एज है 45 इयर्स और ये भारत के रेजिडेंट हैं, ठीक है, 45 इयर्स और ये भारत के रेजिडेंट हैं। अगर इनकी इनकम है पांच लाख तो बताओ टैक्स कितना होगा। अगर इनकम है पांच लाख तो पहले दो लाख पचास हजार पर जो टैक्स होगा ये होगा निल, और बाकी के दो लाख पचास हजार पर जो टैक्स होगा वो होगा पांच percent, twelve thousand five hundred, total twelve thousand five hundred, और एटी सेवन ए की जो रिबेट मिलेगी वो पूरे बारह हजार पांच सौ मिल जाएगी ना, एक्चुअल टैक्स और twelve thousand five hundred which is lower, ठीक है, तो जो टैक्स होगा वो कितना होगा, निल, ठीक है। अब सिचुएशन दूसरी देखो, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। मान लीजिए मिस्टर ए की इनकम है पांच लाख दस हजार, सिर्फ दस हजार रुपए से इनकम बढ़ाई है मैंने, सिर्फ दस हजार रुपए से इनकम बढ़ाई है, पांच लाख दस हजार टैक्स निकालिए। पहले दो लाख पचास हजार रुपए जो टैक्स लगेगा वो होगा निल, नेक्स्ट टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पर जो टैक्स लगेगा ये होगा पांच परसेंट, और फिर जो एक्स्ट्रा इनकम है दस हजार, इस पर जो टैक्स लगेगा वो है बीस परसेंट, ये हो गया दो हजार, टोटल हो गया फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। जब आप माइनस करने जाएंगे एटी सेवन ए तो लॉ मेकर कहेंगे भाई एटी सेवन ए का बेनिफिट तभी मिलेगा अगर इनकम पांच लाख रुपए उससे कम है। आपकी इनकम तो पांच लाख रुपए को क्रॉस कर गई, you are not eligible to take benefit of eighty seven A. Accordingly अगर आपका एटी सेवन ए नील है बेटा तो जो टोटल टैक्स आपका बनेगा, ठीक है, वो होगा fourteen thousand five hundred। And but अब वैसे आने वाली क्लासेस में सिखाऊंगा, इसमें हेल्थ एंड एजुकेशन सेस भी लगता है फोर परसेंट, ठीक है, अभी कैलकुलेट करना नहीं सिखाया तो छोड़ देता हूं, बट यहां तक भी कंपेयर कीजिए आप। इनकम बढ़ी दस हजार से, जिस व्यक्ति का टैक्स है, जिस व्यक्ति की इनकम है पांच लाख उसको टैक्स पे करना है जीरो, जिस व्यक्ति की इनकम है पांच लाख दस हजार उसको टैक्स पे करना है चौदह हजार पांच सौ, प्लस इसके ऊपर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगाएंगे चार परसेंट, ठीक है, वो चार परसेंट लगता है, बताऊंगा आपको मैं भी। जी हाँ, तो ज्यादा खुश नहीं होना है यहाँ पर। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में तो आपको कैलकुलेशन करनी है, बट प्रैक्टिकल लाइफ में इसको समझिएगा। पांच लाख रुपए तक की इनकम पर टैक्स नहीं लगता, बट अगर इनकम पांच लाख को क्रॉस करती है तो पूरी इनकम पर टैक्स लग जाता है, कोई भी एटी सेवन का बेनिफिट नहीं मिलने वाला है, ठीक है।
ऐसे सिचुएशन में सरचार्ज में भी आपके साथ डिस्कस करूंगा, मगर सरचार्ज में गवर्नमेंट ने मार्जिनल रिलीफ का बेनिफिट दिया है। मतलब अगर आ, इस तरह की सिचुएशन, स्टूपिड सिचुएशन हम इसको कहते हैं कि अरे भाई इनकम बढ़ रही है केवल दस हजार से, देखो इंक्रीमेंट इन इनकम कितना है दस हजार और टैक्स में कितना इंक्रीमेंट हो गया चौदह हजार पांच सौ। तो अगर कुछ इस तरह की सिचुएशन होती है तो सरचार्ज के केस में मार्जिनल रिलीफ होता है, मगर 87A की रिबेट की सिचुएशन में बेटा कोई भी मार्जिनल रिलीफ नहीं होता, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। तो ये एक बड़ी जबरदस्त सिचुएशन है, इसको माइंड में रखिएगा। पांच लाख रुपए तक की इनकम पर टैक्स नहीं लगता because of 87A rebate. Don't say पांच लाख रुपए की इनकम टैक्स फ्री होती है, ठीक है। अगर इनकम पांच लाख को क्रॉस कर जाती है तो 87A का बेनिफिट नील हो जाता है और फुल अमाउंट जो होता है वो टैक्सेबल हो जाता है, कोई रिबेट नहीं मिलेगी, ठीक है जी। डन बेटा। चलिए, अच्छा यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, और एक चीज आपको और ध्यान रखनी है यहाँ पर, आ, सिर्फ अभी बता रहा हूं, ठीक है, इसको सिर्फ माइंड में रखिएगा ताकि जब आप वो सेक्शन में आए तो ध्यान रहे। 87A का बेनिफिट, 87A का benefit income taxable under section 112A नहीं मिलता। अब आपके माइंड में बिल्कुल ये सवाल आना चाहिए सर 112A क्या होता है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे बुक्स में ना ये एक नोट लिखा होता है और मैंने भी अपने बुक में ये दिया हुआ है क्योंकि बच्चे नहीं तो बहुत सारे मैसेज करते हैं सर ये तो आपने लिखा ही नहीं है। बेटा 87A में ये नहीं लिखा, 87A में ये सेंटेंस नहीं लिखा, 87A यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है समझना, 87A से पहले कंप्लीट हो चुका है। 87A सिर्फ ये कहता है कि अगर एक रेजिडेंट इंडिविजुअल की इनकम पांच लाख रुपए या उससे कम है तो उसे बारह हजार पांच सौ रुपए तक की रिबेट मिलेगी, बस इतना ही लिखा है, ठीक है। मगर जब सेक्शन 112 ए पढ़ते हैं तो वहां लिखा हुआ है कि 112A के अगेंस्ट 87A का बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो पूरे इनकम टैक्स एक्ट में केवल एक ही सेक्शन है जिसके ऊपर 87A का बेनिफिट नहीं मिलता, वो है सेक्शन 112A। ये 112A क्या होता है ये कैपिटल गेन चैप्टर में पढ़ेंगे, किस तरीके से इसका टैक्स कैलकुलेट करेंगे ये बाद में पढ़ेंगे जब हम असेसमेंट ऑफ टोटल इनकम करेंगे। तो यहाँ पर हमारा रिबेट का कंसेप्ट कंप्लीट होता है, ठीक है। अभी हमारे पास एक पॉइंट रहता है हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, ठीक है, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, इसकी बात कर लेते हैं। हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, देखिए एक टैक्स पेयर पर या बात करें इनकम पर, under income tax act income के ऊपर, मैं अभी स्पेसिफिकली इंडिविजुअल की बात कर रहा हूं, ठीक है, मैं इंडिविजुअल की बात कर रहा हूं। इनकम के ऊपर टैक्स लगता है, इनकम के ऊपर सरचार्ज लग सकता है, इनकम के ऊपर इनकम के ऊपर सरचार्ज, ठीक है, जब हम इनकम टैक्स की बात करते हैं इंडिविजुअल के इनकम टैक्स की, तो जब हम इनकम पर टैक्स कैलकुलेट करते हैं, टैक्स के रिलेशन में बेटा सरचार्ज भी आता है, टैक्स के रिलेशन में, ठीक है, टैक्स के रिलेशन में आपको रिबेट भी पढ़नी है अंडर सेक्शन 87A, और टैक्स के रिलेशन में इंडिविजुअल के आपको एक और चीज पढ़नी है, ये है हमारे पास हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। तो जब हम एक इंडिविजुअल की इनकम कैलकुलेट करते हैं तो इस इनकम के जब आगे बढ़ते हैं तो हमें इनकम टैक्स के बारे में पढ़ना होता है, ठीक है। मैं स्लैब रेट आपको पढ़ा चुका हूं, मैं इंडिविजुअल की बात कर रहा हूं, अभी फिक्स रेट नहीं पढ़े हैं, स्लैब रेट हम क्लास में कर चुके हैं, ठीक है। सरचार्ज होता है टैक्स ऑन टैक्स, ये अभी नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपके साथ कवर करूंगा। रिबेट होती है टैक्स बेनिफिट्स, ये ऑलरेडी मैं आपके साथ कवर कर चुका हूं, ठीक है। और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, देखो जो सेस वर्ड है सी ई डबल एस, ठीक है, सेस, ये सेस भी एक तरह का टैक्स होता है जो लगाया जाता है, tax levied for specific purpose. Cess भी एक तरह का टैक्स ही होता है जो किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए लगाया जाता है। देखिए गवर्नमेंट इनकम के ऊपर टैक्स लगाती है, गवर्नमेंट इनकम के ऊपर सरचार्ज लगाएगी, ठीक है। ये जो टैक्स कलेक्ट करेगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये किसी भी तरह के एक्सपेंडिचर को पे करने के लिए यूज किया जा सकता है। मगर जब हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगाया तो बेटा नाम से पहले यहां पर देखिए, नाम में ही छुपा हुआ है health and education cess. Cess मतलब tax levied for specific purpose, और पर्पस बिल्कुल आइडेंटिफाई हो रहा है यहाँ से। हेल्थ एंड एजुकेशन मतलब ये जो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगाया जाएगा ये केवल और केवल इंडिया में हेल्थ एंड एजुकेशन के ऊपर ही खर्च किया जाएगा, ये किसी और पर्पस के लिए यूज नहीं किया जा सकता। मान लीजिए जो टैक्स है, गवर्नमेंट ये वाला टैक्स किसी भी पर्पस के लिए यूज कर सकती है। गवर्नमेंट ये टैक्स रोड बनाने के लिए यूज कर सकती है, गवर्नमेंट ये टैक्स आपको बहुत सारी सुविधाएं देने के लिए कर सकती है, ठीक है। गवर्नमेंट ये टैक्स किसी कंपनी जो गवर्नमेंट कंपनीज हैं, ठीक है, उसके लिए यूज कर सकती है। मतलब ये जो टैक्स है गवर्नमेंट अपने खर्च, किसी भी तरह के खर्चे पूरे करने के लिए यूज कर सकती है, मगर ये जो health and education cess government collect करेगी ये केवल और केवल हेल्थ एंड एजुकेशन पर्पस के लिए यूज किया जाएगा, ठीक है। तो जब रिटर्न सबमिट करते हैं तो वहां अलग से दिखाना पड़ता है कि कितना हेल्थ एंड एजुकेशन सेस हम पे कर रहे हैं। हेल्थ एंड एजुकेशन सेस की बात करते हैं तो इसका रेट कितना है बेटा, ये होता है फोर परसेंट।
ये चेंज हुआ है असेसमेंट ईयर 1920 में। अभी हम बात करें असेसमेंट ईयर 2021, तो लास्ट ईयर ये चेंज हुआ है हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। इससे पहले ये होता था education cess and secondary and higher education cess, 2% का होता था एजुकेशन सेस, 1% का होता था secondary and higher education cess, effectively होता था 3%, मगर फाइनेंस एक्ट 2018 में उसको रिप्लेस कर दिया गया और इसकी जगह आ गया हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। जो पहले 3% का रेट होता था वो अब हमारे पास होता है 4% का सिंगल रेट, ठीक है, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। और ये किस पर लगता है? Four percent on four percent on tax plus surcharge if any, ठीक है। तो अगर कोई व्यक्ति टैक्स पे कर रहा है, ठीक है, टैक्स पे कर रहा है तो उसके ऊपर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगेगा। अगर कोई व्यक्ति सरचार्ज पे कर रहा है तो टैक्स प्लस सरचार्ज का जो टोटल होगा उसके ऊपर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगेगा। हेल्थ एंड एजुकेशन सेस सबसे लास्ट में लगाया जाता है, इसमें 87 ए की रिबेट नहीं मिलती, ध्यान रखिएगा 87 ए की रिबेट नहीं मिलती, और उसके ऊपर जब सरचार्ज की मार्जिनल रिलीफ है वो भी कैलकुलेट नहीं की जाएगी, ठीक है। अभी सरचार्ज को मैं पिक्चर से बाहर कर देता हूं क्योंकि वो नेक्स्ट लेक्चर का टॉपिक है। तो अभी आप ये समझिए कि जितने भी क्वेश्चंस में आपने टैक्स निकाला है बेटा, जितने भी क्वेश्चन में आपने टैक्स निकाला है उन सभी क्वेश्चन में आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलो दो तीन एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं और एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से और ध्यान से इसको समझिएगा। Mister A resident of India, previous year 1920 मतलब असेसमेंट 2021, इनकी टोटल इनकम है, टोटल इनकम है 4,50,000, ठीक है, और दूसरी सिचुएशन में इसे कर देते हैं हम 5,20,000, ठीक है जी, 5,20,000। चलिए अब टैक्स कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पर पहली सिचुएशन में इनकम अगर 4,50,000 है तो क्या होगा? अगर इनकम 4,50,000 है, वैसे तो माइंड में क्लियर हो जाना चाहिए सर नील होगा, वाई? Because mister A Bharat के रेजिडेंट है और एज भी कर देते हैं, चलो इनकी एज कुछ नहीं लिखी। अच्छा अगर क्वेश्चन साइलेंट एज नहीं लिखी तो हम उसको सीनियर सिटीजन या सुपर सीनियर सिटीजन का नाम नहीं दे सकते। तो मिस्टर ए रेजिडेंट है, एज्यूम कर लेते हैं एज है 45 ईयर्स, ठीक है, एज है 45 ईयर्स। तो 4,50,000 की अगर इनकम है तो टैक्स कितना होगा? माइंड में क्लियर हो गया ना, टैक्स तो नील होगा, मगर कैलकुलेट करके देखिए एक बार। पहले 2,50,000 पर जो है नील, नेक्स्ट 2 लाख पर जो है ये होगा बेटा 5%, 10,000, टैक्स टेन थाउजेंड, मैं आपको स्टेप बता रहा हूं, minus eighty seven A, rebate eighty seven A कितनी मिलेगी, एक्चुअल टैक्स टेन थाउजेंड और twelve thousand five hundred which is lower, पूरा दस हजार, ठीक है। नेट अमाउंट, ठीक है, जो टैक्स मिलेगा वो कितना है, ये हो गया निल। अब एक चीज ध्यान रखिएगा, health and education cess rebate देने के बाद लगता है, क्योंकि ये ऑलरेडी निल हो गया तो हम आगे नहीं बढ़ेंगे, ठीक है, आगे नहीं बढ़ेंगे। अगर आप एमसीक्यू पैटर्न का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और एग्जामिनर ने पूछा है बताओ रिबेट कितनी, रिबेट कितनी, आ, रिबेट कितनी अंडर सेक्शन 87A, तो याद रखिएगा जो आपकी रिबेट है अंडर सेक्शन 87A, हाँ जी नजर आ रही है ना सामने, कितनी है बेटा, ये है दस हजार। मैं क्यों समझा रहा हूं, अब दोबारा एक बार देखिएगा बच्चे क्या गलती करते हैं, आपको वो मिस्टेक नहीं करनी है। स्टूडेंट क्या मिस्टेक करते हैं देखिएगा, स्टूडेंट क्या करते हैं, वो कहते हैं टैक्स कितना है, मैं यहां से शुरू कर रहा हूं, बच्चे कहते हैं टैक्स दस हजार, ये वाला अमाउंट, ये अमाउंट ले रहा हूं, टैक्स दस हजार plus health and education cess four percent of tax कितना होगा चार सौ रुपये, टोटल हो गया दस हजार चार सौ, minus eighty seven A rebate, eighty seven A की रिबेट कितनी होती है, टैक्स और twelve thousand five hundred which is lower, तो पूरा दस हजार चार सौ यहाँ से माइनस कर दिया और फाइनल टैक्स आ गया निल। अब ध्यान से देखिएगा बेटा, यहाँ पर भी टैक्स निल है, यहाँ पर भी टैक्स निल है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर मिस्टेक क्या हो गई, जो रिबेट एक्चुअल में केवल दस हजार रुपये थी वो आपने बढ़ाकर कर दी दस हजार चार सौ रुपये, ठीक है। अब दो स्टूडेंट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, एक ने आंसर निकाला है रिबेट अंडर सेक्शन 87A 10,000 और दूसरे स्टूडेंट ने आंसर निकाला 10,400। बताओ क्या है, दोनों का टैक्स निल है, मगर बेटा ये वाला गलत है। रीजन बीइंग 87A की रिबेट केवल टैक्स के ऊपर मिलती है, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस के ऊपर नहीं मिलती। तो एक चीज को ध्यान रखिएगा, एक चीज को याद रखिएगा कि अगर 87A की रिबेट मिल गई है अभी स्लैब रेट के हिसाब से तो उसका टैक्स ऑलरेडी निल हो जाएगा, उसकी जो टैक्स ऑलरेडी निल हो गया, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस नहीं लगेगा। तो ये वाली जो कैलकुलेशन है ये पूरी तरीके से गलत है। कुछ स्टूडेंट ने मुझे ये करके भेजा था एक दो बार के सर हमारा आंसर टैली नहीं कर रहा, मैं इसलिए स्पेसिफिकली यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। याद रखिएगा पहले टैक्स निकालना है, उसके बाद रिबेट माइनस करनी है, ठीक है। बैलेंस अमाउंट जनरली वो निल हो जाएगा क्योंकि अब सिचुएशन ऐसी है कि पांच लाख रुपए तक की इनकम पर रिबेट मिलती है और टैक्स निल हो जाता है, और अगर पांच लाख को क्रॉस कर गई तो फिर रिबेट मिलेगी नहीं, तो फिर नॉर्मल सिचुएशन होगी देखो नेक्स्ट एग्जांपल में, ठीक है। अच्छा, अगर इनकम कितनी है अब जो बताया आपको पांच लाख बीस हजार, अब क्या होगा, ये तो हो गई फर्स्ट सिचुएशन। सेकंड सिचुएशन देखिएगा, पांच लाख बीस हजार, तो पांच लाख बीस हजार के केस में पहला दो लाख पचास हजार हो गया निल, नेक्स्ट टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पर लगेगा फाइव परसेंट, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और बाकी कितना बचा है बीस हजार, इस पर लगेगा ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, ये ट्वेंटी परसेंट होगा चार हजार, ठीक है, टोटल हो गया सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। क्या यहां पर एटी सेवन ए की रिबेट मिलेगी? No, he is not eligible for rebate under section eighty seven A because income exceeds five lakh rupees. यहां पर क्या लगेगा बेटा? यहां पर लगेगा health and education cess at the rate of four percent, ठीक है, सिक्स सेवेंटी आएगा। एक बार चेक कर लेना, कैलकुलेटर मेरे पास अभी नहीं है, ठीक है, टेबल पे रखा है, तो एक बार कैलकुलेट प्लीज कर लीजिएगा। ये कितना आएगा? सिक्स सिक्सटी आएगा, सॉरी, ठीक है, सिक्स सिक्सटी। स्टिल एक बार आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है, ये कैलकुलेशन चेक करना यहाँ पर आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है बेटा। तो ये ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले आपको टैक्स निकालना है। अगर इनकम पांच लाख रुपए तक है तो उस पर आप एटी सेवन ए की रिबेट दे देंगे, ठीक है, ये, और अगर इनकम पांच लाख से ज्यादा है तो एटी सेवन ए की रिबेट नहीं मिलेगी, और जो टैक्स निकलेगा उसके ऊपर आपको क्या लगाना पड़ेगा? Health and education cess four percent लगाना पड़ेगा। ये अभी सिर्फ एक बेसिक कैलकुलेशन है, मैं बार बार कह रहा हूं कि जो टैक्स कैलकुलेट करना सिखा रहा हूं ये केवल बेसिक है, ठीक है। अभी जब हम पूरे हेड्स कंप्लीट नहीं कर लेते तब तक हम पूरी अच्छी तरीके से कंप्लीट टैक्स कैलकुलेट करना नहीं सीख पाएंगे। जब आप एग्जाम में बैठते हैं तो एग्जामिनर की एक्सपेक्टेशन है कि आप पूरा इनकम टैक्स एक्ट पढ़ के आए हैं, जितना आपके कोर्स में है, मैं कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता हूँ, ये एग्जामिनर का थॉट होता है। तो उस समय एग्जामिनर आपसे किसी भी सेक्शन को रिलेट करके टैक्स कैलकुलेट करवाना सीख सकता है। बट अभी क्योंकि मैं इंट्रोडक्टरी चैप्टर में डिस्कस कर रहा हूँ ये वाला लेक्चर, तो बेटा अभी सिर्फ आप बेसिक पढ़ रहे हैं यहाँ पर, ठीक।